Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, ये न्यूज़ आप सभी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है जो लोग एसबीआई के कस्टमर्स हैं और moratorium लेने का इंतज़ार कर रहे हैं और चाहते हैं कि क्या चीज़ कैसे मिले उन्हें, वो चीज़ इन्फॉर्मेशन दी जाए और वो moratorium के लिए अप्लाई कर सके। तो दोस्तों, ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। ये न्यूज़ मैं आपको पूरा प्रॉपर पढ़ के बता देता हूँ कि इस न्यूज़ में क्या दिया गया है, कैसे कैसे आपको चीज़ों को अप्लाई करना है, क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है। और इस तरह से आपको जब आप, आप अप्लाई करेंगे तो आपको दो साल तक के लिए loan moratorium की सुविधा मिलेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से। तो चलिए दोस्तों, न्यूज़ स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, इस न्यूज़ का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां से भी जाके इसको एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। बाकी चीज़ें मैं आपको पढ़ के खुद बता दूंगा तो आपकी सारी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी। दोस्तों, न्यूज़ छपी है न्यूज़ 18 हिंदी में, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए न्यूज़ पढ़ते हैं। एसबीआई दे रहा है दो साल की loan moratorium सुविधा, नहीं चुकानी होगी ईएमआई, बस पूरी करनी होगी शर्तें। इससे पहले दोस्तों बताना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को like करें और मेरे चैनल को subscribe करें ताकि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन इससे रिलेटेड मिलती रहे। देश के सबसे बड़े कर्जदाता स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपने उन रिटेल लोन ग्राहकों के लिए लोन रिस्ट्रक्चरिंग स्कीम लॉन्च कर दी है जिनकी आय कोरोना संकट के दौरान प्रभावित हुई है। आइए जानते हैं कि आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी और कितनी प्रोसेसिंग फीस देनी होगी। कोरोना संकट के बीच आमदनी घटने की समस्या से जूझ रहे अपने रिटेल लोन ग्राहकों के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ओर से मंजूर की गई लोन रिस्ट्रक्चरिंग स्कीम के तहत दो साल तक के लिए moratorium सुविधा पेश की है। देश का सबसे बड़ा कर्जदाता बैंक अपने होम, एजुकेशन, ऑटो और पर्सनल लोन ग्राहकों को ये सुविधा उपलब्ध करा रहा है। इसके लिए 24 दिसंबर 2020 तक आवेदन किया जा सकता है। मतलब दोस्तों, आपको जो भी लोन रिस्ट्रक्चरिंग और moratorium का फ़ायदा लेना है उसको 24 दिसंबर 2020 तक अप्लाई करना ही करना है। ग्राहकों को moratorium पीरियड में ब्याज करना, ब्याज का करना होगा भुगतान, जिस पे कि बात चल रही है। ऑलरेडी अट्ठाईस तारीख को एक डेट भी है जिसमें कि फैसला होगा कि ब्याज देना है, ब्याज पे ब्याज देना है या नहीं देना है। एसबीआई ने स्पष्ट कर दिया है कि दो साल की loan moratorium सुविधा लेने वाले ग्राहकों को सिर्फ ब्याज का भुगतान करना होगा। इसके अलावा बैंक इस स्कीम के साथ तहत ग्राहकों से अतिरिक्त पॉइंट थर्टी फाइव फीसदी सालाना अतिरिक्त ब्याज भी वसूल करेगा। ये सुविधा सिर्फ उन्हीं ग्राहकों को मिलेगी जिनका लोन अकाउंट स्टैंडर्ड श्रेणी में आता है। आसान शब्दों में समझे तो इसमें वही ग्राहक काउंट किए जाएंगे, आएंगे जिन्होंने लोन पेमेंट में 1 मार्च 2020 तक 30 दिन या इससे ज़्यादा का डिफॉल्ट नहीं किया हो। मतलब कि उन्होंने आखिरी पेमेंट अपनी हर हाल में 2020 मार्च की जमा की हो, 2000, अ, मार्च की अगर नहीं भी की हो, फरवरी तक की की हो तो उनका एक काउंट होगा। साथ ही जिनकी आय पर कोरोना संकट का असर पड़ा है वे ही इसके दायरे में आएंगे। इन ग्राहकों की आय मानी जाएगी कोरोना वायरस से प्रभावित। बैंक ने बताया कि ग्राहकों को कोरोना वायरस के कारण आय पर पड़े असर के लिए डॉक्यूमेंट्स अप्लाई, अप्लाई कर, कराने होंगे। उन्होंने, उन्हें ही प्रभावित माना जाएगा जिनकी आय फरवरी 2020 के मुकाबले अगस्त में कम हुई है। इसके अलावा लॉकडाउन के दौरान सैलरी रोकी गई है या काटी गई है तो ग्राहकों की, ग्राहक इस सुविधा के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
वहीं नौकरी जाने या कारोबार बंद होने पर भी ग्राहक moratorium सुविधा का फ़ायदा ले सकता है। लॉकडाउन के दौरान कारोबार ठप होने, यूनिट की कारोबारी गतिविधियों में कमी आने, दुकान एवं प्रतिष्ठान में काम कर घट जाने की स्थिति में भी एसबीआई ग्राहक को इस सुविधा का लाभ मिलेगा। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, ऐसे कर सकते हैं लोन रिस्ट्रक्चरिंग के लिए अप्लाई। एसबीआई की आधिकारिक वेबसाइट पर लॉगिन करने के बाद रिटेल कस्टमर को अकाउंट नंबर डालनी होगी, साथ ही रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर भी उपलब्ध कराना होगा। इसके बाद मिले ओटीपी से वैलिडेशन पूरा होने और कुछ ज़रूरी जानकारियों के डालने के बाद ग्राहक को लोन रिस्ट्रक्चरिंग को लेकर अपनी एलिजिबिलिटी यानी पात्रता का पता चल सकेगा। उसे एक रेफरेंस नंबर भी दिया जाएगा। रेफरेंस नंबर 30 दिन तक मान्य रहेगा। इस दौरान ग्राहक अपनी औपचारिकताएं पूरी करने के लिए बैंक की शाखा जा सकता है। लोन रिस्ट्रक्चरिंग की प्रक्रिया डॉक्यूमेंट्स के वेरिफिकेशन और ब्रांच में डॉक्यूमेंट के एग्जीक्यूशन के बाद पूरी होगी। बैंक चाहे, ग्राहक चाहे तो बैंक की नज़दीकी शाखा जाकर भी लोन रिस्ट्रक्चरिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सुविधा का लाभ लेने वालों को इन डॉक्यूमेंट्स की होगी ज़रूरत। इसे बहुत ध्यान से दोस्तों पढ़ लीजिएगा। लोन रिस्ट्रक्चरिंग के लिए ग्राहक को फरवरी 2020 और लेटेस्ट सैलरी स्लिप अपलोड करनी होगी। moratorium अवधि खत्म होने के बाद अनुमानित सैलरी या कारोबार से होने वाली संभावित आय का घोषणा पत्र देना होगा। ये सबसे चुकियापा न्यूज़ लगती है मुझे, क्योंकि आप अजम्पशन कर सकते हैं लेकिन आपको कोई गारंटी नहीं कि इतनी इनकम होगी या नहीं होगी, बिकॉज अभी moratorium का टाइम चल ही रहा है, ख़त्म नहीं हुआ है प्रॉपरली। नौकरी जाने की स्थिति में रिलीविंग लेटर, रिलीविंग लेटर नहीं होता न्यूज़ एटीन वालों, ये रिलीविंग लेटर होता है की ज़रूरत होगी। साथ ही सैलरी अकाउंट का स्टेटमेंट भी उपलब्ध कराना होगा। कारोबार बंद होने की स्थिति में फरवरी 2020 से लेकर लोन रिस्ट्रक्चरिंग के लिए अप्लाई करने से 15 दिन पहले तक का ऑपरेटिंग अकाउंट का स्टेटमेंट देना होगा। मतलब अगर आप बिजनेस करते हैं तो जब आपका बंद हुआ होगा बिजनेस तो आपको 2000 फरवरी 20 से लेकर लोन रिस्ट्रक्चरिंग के लिए जब भी आप अप्लाई करेंगे उससे 15 दिन पहले तक का ऑपरेटिंग अकाउंट का स्टेटमेंट देना होगा। कारोबारियों को एसबीआई की सुविधा का फायदा लेने के लिए बिजनेस के अलावा कोरोना वायरस से प्रभावित होने का डिक्लेरेशन भी देना होगा। उन्हें बताना होगा, लिख के देना होगा कि उनको किस किस तरह से परेशानी हुई है और क्या-क्या चीज़ें उन्हें झेलना पड़ रहा है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करें, मेरी वीडियो को like करें। आज के दोस्तों इतना ही, thank you.